नमस्कार प्यारे बच्चों, Jyotsna Pawar इस YouTube channel में आप सब प्यारे बच्चों का मन से स्वागत है। आज हम कक्षा सातवीं का हिंदी विषय की तासिका लेने वाले हैं। देखिए, आपकी जो हिंदी की पाठ्य पुस्तिका है उसमें जो हमारा तीसरा पाठ है उसका नाम है दादी माँ का परिवार। पहले हम इस पाठ का परिचय करेंगे और बाद में इसके, इस पाठ के आधार पर जो हमारे स्वाध्याय है, प्रश्न उत्तर है, वह हम जानेंगे। देखिए, दादी माँ का परिवार, यह जो पाठ है इसके जो लेखक है उनका नाम है रमाकांत कांत। पाठ का परिचय, एक छोटे से घर में दादी अपने परिवार के साथ रहती थी। उनके परिवार में नीलू चिड़िया, उसके दो बच्चे टीनू मीनू, चिंकी चूहिया और उसके दो बच्चे चुस्कू मुस्कू थी और सभी बड़े प्यार से रहते थे। लेकिन एक बार क्या हुआ, जो नीलू चिड़िया दोनों बच्चे टीनू मीनू बहुत सी अन्य चिड़ियों के साथ बहेलिए के जाल में फंस गई। नीलू चिड़िया, दोनों बच्चे टीनू मीनू और बाकी की चिड़िया ये जाल में फंस गई। सब पक्षी एक साथ जाल लेकर उड़ने लगे और दादी के पास आ गए। वहां चिंकी चूहिया और चुस्कू मुस्कू ने अपने पैने दांतों से जाल को काटकर सभी पक्षियों को मुक्त कर दिया। जो चुस्कू मुस्कू और चूहा चूहिया जो थी उन्होंने क्या किया, अपने दांतों से जाल को काट दिया और पक्षी जो सारे चिड़िया पक्षी जो जाल में फंसे थे वो सारे मुक्त हो गए। एकता में बड़ी शक्ति है, यही हमें इस कहानी द्वारा सीख मिली है। इस कहानी द्वारा यही सीख दी गई है। यह है पाठ का परिचय, जो दादी माँ का परिवार इस पाठ में हमें कहानी के रूप में दिया गया है। देखिए, यहाँ शब्दार्थ दिए हुए हैं, आपको आवश्यकता होगी तो आप स्क्रीनशॉट निकाले लेंगे। मुहावरे, तुनक कर बोलना, चिढ़कर बोलना, ठग सा रहना, चकित होना, अक्कल का पत्ता खोलना, तरकीब बताना, मुंह लटकाना, उदास होना। मुहावरे और उनके अर्थ। बाद में दो कहावतें दी गई हैं, एक और एक ग्यारह, यानी इसका अर्थ है एकता में बल होता है। अंत भला तो सब भला, परिणाम अच्छा तो सब अच्छा।
प्रश्न क्रमांक एक, उचित शब्द द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। देखिए यहाँ कोष्टक में कुछ शब्द दिए हैं, हमें यहाँ जो रिक्त जगह है वहाँ वह शब्द लिखने हैं। एक, घर के आंगन में डैश डैश का बड़ा पेड़ था। उसका उत्तर है बरगद। घर के आंगन में बरगद का पेड़ था। देखिए यहाँ पूर्ण वाक्य में उत्तर दिए गए हैं। दो, चिड़ियों में डैश डैश छा गया। उसका उत्तर है मातम। चिड़ियों में मातम छा गया। तीन, मुनमुन थी मुनमुन थी उनकी डैश डैश हमजोली। मुनमुन थी उनकी हमजोली। चार नंबर, चिंकी से तनिक डैश डैश करो। याचना। चिंकी से तनिक याचना करो। यहाँ पूर्ण वाक्य में उत्तर दिए गए हैं। प्रश्न दोन, कथन के सामने सही और गलत का चिन्ह लगाओ। सही होगा तो सही का चिन्ह, गलत होगा तो गलत का चिन्ह हमें लगाना है। एक, नीलू पेड़ के नीचे बिल बनाकर रहती थी। गलत। दो, खेल खेल में वे लड़ भी पड़ते। सही। तीन, गजब एकता थी उन सब में। सही। चार नंबर, नीलू के बच्चों के नाम थे चुस्कू मुस्कू। गलत। पाँच, चिंकी की आंखों में आंसू थे। सही। प्रश्न क्रमांक दोन, प्रश्न क्रमांक तीन। देखिए जो प्रश्न क्रमांक तीन है यह आपके पाठ्य पुस्तक में से है। घटना के अनुसार क्रम लगाकर लिखो। यहाँ जो घटनाएं दी गई है उनके क्रम हमें ठीक से लगाकर लिखने हैं। इनमें से जो पहला क्रम आता है, घर के आंगन में बरगद का पेड़ था, यह है पहला क्रम। बाद में दूसरा क्रम, चिंकी ने भी दोनों बेटों का उपहार दिया। चिंकी ने भी दोनों बेटों का उपहार दिया।
ये है दो नंबर। तीन, टीनू मीनू चुस्कू मिस्कू खेलने लगे। यह घटना तीसरे क्रम की है। चार, एक साथ उड़ने को रहेंगे तैयार। ये है चार नंबर की घटना। इस प्रकार हमें उचित क्रम लगाकर उत्तर में यह जो घटना है सही क्रम से हमें लगानी है। प्रश्न चार, नीचे लिखे वाक्य किसने किससे कहे हैं? एक, अरे मैं फंस गई। उत्तर, मुनमुन ने बाकी पक्षियों से कहा है। दो, आखिर चाहते हो कैसी एकता? मुनमुन ने टीनू से कहा है। तीन, बहुत देर से आई हो नीलू आज। दादी ने नीलू से कहा है। चार, हम एक है पर करे क्या? नीलू ने दादी से कहा है। प्रश्न पाँच देखिए, यह जो प्रश्न क्रमांक पाँच है वह आपके पाठ्य पुस्तक में से है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो। एक, चिड़िया कहाँ रहती थी? उत्तर, चिड़िया घर के आंगन में बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती थी। दो, बहेलिया कब ठगसा रह गया? उत्तर, जब सभी पक्षी एक साथ जाल लेकर उड़ गए तब बहेलिया ठगसा रह गया। तीन, दादी माँ सुबह उठकर क्या करती? उत्तर, सुबह उठकर दादी माँ घर बुहारती, संवारती, आंगन में आसन धरती, खाना बनाती, खाती, परिवारजनों से बतियाती। यह सब दादी माँ सुबह उठकर करती थी। चार नंबर देखिए, चुस्कू मुस्कू ने किससे जाल काटा? उत्तर, चुस्कू मुस्कू ने अपने पैने दांतों से जाल काटा। प्रश्न क्रमांक सहा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखो। एक, दादी के परिवार में कौन कौन थे? उत्तर, दादी के परिवार में नीलू चिड़िया थी जो अपने दोनों बच्चों, नीलू चिड़िया के बच्चों का नाम टीनू मीनू, जो अपने दोनों बच्चों टीनू मीनू के साथ आंगन के बरगद के पेड़ पर घोंसला बनाकर रहती थी। पेड़ के नीचे बिल बनाकर चिंकी चूहा रहती थी। चिंकी के भी दो बच्चे चुस्कू मुस्कू थे।
यानी नीलू चिड़िया, उसके दो बच्चे टीनू मीनू और चिंकी चिड़िया, उसके दो बच्चे चुस्कू मिस्कू। यह सब दादी माँ के परिवार में थे। प्रश्न, चिड़ियों में मातम क्यों छा गया? उत्तर, एक बार शाम के समय बहुत से चिड़े चिड़िया धान के खेत में दाना चुग रहे थे। वहाँ एक बहेलिए अपना जाल बिछा रखा था। दाना चुगने के बाद जब चिड़िया अपने घर जाने के लिए उड़ने लगी तो सब जाल में फंस गई, इसलिए चिड़ियों में मातम छा गया। तीसरा प्रश्न, चिड़िया जाल से किस प्रकार मुक्त हुई? उत्तर, टीनू मीनू के कहने पर सभी चिड़ियों ने एक साथ जोर लगाया और जाल को लेकर उड़ने लगी। उड़ते उड़ते सब दादी माँ के घर पहुँचे। वहाँ दादी माँ के कहने पर नीलू और मीनू ने चिंकी से जाल काटने की याचना की। चिंकी और उसके दोनों बच्चों चुस्कू मुस्कू ने अपने पैने दांतों से जाल को काट दिया और चिड़िया जाल से मुक्त हो गई। आगे देखिए मुक्तोत्तरी प्रश्न। कि यह जो प्रश्न है यहाँ दिया हुआ है, यदि प्राकृतिक संसाधन समाप्त हो जाए तो जैसे जल, वन आदि, उसका उत्तर यहाँ लिखा हुआ है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित शब्दों के वचन बदलकर वाक्यों में प्रयोग करके लिखिए। आपके पाठ्यपुस्तक में है, यह शब्द दिए हैं, उनके हमें वचन बदलकर लिखना है, जैसे थैली थैलिया, वैसे बाकी शब्द के हमें वचन बदलने हैं और वाक्यों में प्रयोग करने हैं।
देखिए यहाँ थैली, थैलियाँ। हमें पॉलीथीन के स्थान पर कपड़े की थैली का प्रयोग करना चाहिए। इस प्रकार हमें वाक्य में प्रयोग करना है। बाद में पंखा, पाठ्यपुस्तक में आपको पंखा दिया गया है, आपको वचन बदलना है, पंखे लिखना है और उसका वाक्यों में प्रयोग करना है। दोनों पंखे खराब हो गए हैं। तीन, दीवार, वचन बदल कर आएगा दीवारें। पुताई के बाद घर की दीवारें चमक उठी। चार, राजा, राजा का वचन बदलकर भी राजा ही आएगा। वाक्य में प्रयोग, दशरथ एक प्रतापी राजा थे। चार, वस्तुएं, वचन बदलकर वस्तु। किसी प्राणी और वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। छठा नंबर का देखिए, भेड़िया, उसका वचन बदलकर आएगा भेड़िए। सब भेड़िए आगे से डरकर शिकार छोड़कर भाग गए। सात नंबर बहू, बहुए, तीनों बहुएं दिन रात बीमार सास की सेवा में लगी रहती हैं। आठ नंबर रोटी, रोटियां, डिब्बे में रखी सारी रोटियां बंदर ले गए। देखिए बच्चों, इस प्रकार हमने दादी माँ का परिवार, यह जो पाठ है, इस पाठ का स्वाध्याय इस जगह हमने अध्ययन अध्यापन किया है।